आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ Diwali special बहुत ही टेस्टी मिठाई। और ये मिठाई बिना दूध, बिना मावा, बिना चाशनी, बिना गैस जलाए बहुत ही आसानी से बनाएँगे। तो सबसे पहले ये मिठाई बनाने के लिए मैंने लिए हैं भुने हुए चने। ये देखिए जो रोस्टेड चना होते हैं ना, वही है ये। और ये बिना छिलके वाले चने हैं। और ये जो चने हैं सादा चने हैं, नमक वाले नहीं हैं। इन चनों का इस्तेमाल हम मिठाई बनाने के लिए करेंगे। तो यहाँ पर ये जो चने हैं इन्हें आपको मिक्सी के जार में डाल देना है। जार का ढक्कन बंद करना है और इन्हें पीस कर तैयार कर लेना है। तो यहाँ पर ये देखिए जो चने हैं इन्हें मैंने पीस के तैयार कर लिया है, पाउडर बना लिया है। इससे बहुत ही टेस्टी मिठाई बनेगी। ये भुने हुए चनों से बनी हुई मिठाई में बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। तो आपको बेसन वगैरह भूनने का कुछ झंझट नहीं करना है, ना कोई चाशनी बनानी है। बहुत ही आसानी से टेस्टी मिठाई बनके तैयार हो जाएगी। तो अब ये जो भुने हुए चने का पाउडर है इसे हमें एक बोल में ट्रांसफ़र कर लेना है। तो ये देखिए मैंने ये पाउडर को बोल में डाल दिया है। और अब ये मैंने लिया है डेसिकेटेड कोकोनट, यानी कि नारियल का बुरादा, टू टेबल स्पून लिया है ये। अगर आपके पास हो तो आप मिठाई में डाल देना, बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। अगर नहीं है तो स्किप भी कर सकते हैं। ये मैंने लिया है काजू बादाम पिस्ता का पाउडर टू टेबल स्पून। तीनों चीज़ों को पीस कर मैंने पाउडर बना लिया, ये इसमें डाल दिया है। और आधा चम्मच मैंने इसमें इलायची पाउडर डाल दिया है। काजू बादाम पिस्ता में से किसी एक चीज़ का पाउडर भी आप इसमें डाल सकते हैं या इसे स्किप भी कर सकते हैं। सारी चीज़ों को मिक्स कर दें। और अब मैं इसमें डाल रही हूँ घी। मैं इसमें दो चम्मच घी डाल रही हूँ और घी जो है इस तरीके का हल्का जमा हुआ लेना है आपको, एकदम मेल्ट घी आपको नहीं लेना है। इसे अच्छी तरीके से हमें मिक्स कर लेना है। बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा घी डालने से, मिठाई मॉइस्ट बनेगी और बहुत ही टेस्टी बनेगी। तो यहाँ पर ये देखिए बहुत ही अच्छे से हमने घी को मिक्स कर लिया है। और घी को मिक्स करने के बाद अब हम इसमें डालेंगे condensed milk. Condensed milk easily market में मिल जाता है। अगर आप इसे घर में बनाना चाहें तो इसे इजीली बना सकते हैं। इसकी रेसिपी मैंने अपने tips एंड tricks के वीडियो में बताई हुई है, तो उसका लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, तो आप वहां जाकर कंडेंस्ड मिल्क बनाने की रेसिपी देख सकते हैं। ये बहुत ही आसानी से घर में बन जाता है और मिठाई बनाने में इसका आप इस्तेमाल कीजिए, मिठाइयाँ बहुत ही टेस्टी बनती हैं। तो ये मैंने लिया है one third cup condensed milk और ये हम पूरा नहीं डालेंगे अभी इसमें। मैंने देखिए थोड़ा सा ये बचा लिया है, अभी मैंने आधा ही डाला है। और इसे पहले हम मिक्स कर लेते हैं, फिर ज़रूरत के अनुसार हम इसमें ये कंडेंस्ड मिल्क डालेंगे। तो अच्छी तरह आपको इसे मिक्स करना है, इस तरह दबा दबा के अच्छे से मिक्स करेंगे। कंडेंस्ड मिल्क मीठा होता है तो इसलिए आपको इसमें शुगर पाउडर वगैरह नहीं डालना है। तो अच्छी तरीके से इसे मिक्स कर लिया है। और अब देखिए अभी ये थोड़ा सूखा सूखा सा लग रहा है, तो जो हमारे पास कंडेंस्ड मिल्क बचा है ना वो भी हम इसमें डाल देंगे। तो ये मैं पूरा डाल देती हूँ।
बहुत ही अच्छी सॉफ्ट मॉइस्ट बहुत ही टेस्टी ये आपकी मिठाई बनके तैयार होने वाली है। तो दिवाली पर घर में बहुत सारे काम होते हैं और घर में मिठाई बनाते समय हम यही सोचते हैं कि कैसे बनाएं, बहुत सारा काम फैलेगा, काफ़ी टाइम लगेगा। तो ऐसा कुछ नहीं है, आप बहुत ही आसानी से कम समय में टेस्टी मिठाई बना सकते हैं। जो बाज़ार की मिठाइयाँ होती हैं उनमें काफ़ी मिलावट होती है, तो क्यों ना घर पर ही एकदम बढ़िया मिठाई बिना मिलावट वाली आसानी से बनाई जाए। तो इस दिवाली आप ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा, ये मिठाई सबको बेहद पसंद आने वाली है। तो हमने इसे अच्छी तरह मिक्स कर लिया है और ये देखिए अच्छे से ये बंध रहा है, बहुत ही बढ़िया ये तैयार हो रहा है। तो अब आप क्या करें, इसमें थोड़ा सा डाल दें फूड कलर। तो ये मैंने थोड़ा सा येलो फूड कलर डाल दिया है, इससे बहुत ही अच्छा कलर आ जाएगा मिठाई का। जैसी मार्केट की मिठाई होती है ना वैसी ही बनेगी ये। तो थोड़ा सा कलर डालने के बाद ये देखिए कितना शानदार कलर आ गया। बहुत ही अच्छे से दबा दबा कर इसे मिक्स करना है, एकदम सॉफ्ट मॉइस्ट बहुत ही टेस्टी ये मिठाई बनके तैयार होगी। अब यहाँ पर ये मैंने लिया है थोड़ा सा केसर वाला दूध, 10-12 केसर के धागों को मैंने 2 टेबल स्पून दूध में भिगो के रख दिया था, ये इसमें डाल दिया है। अच्छी तरीके से इसे मिक्स कर लेंगे। ये देखिए इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा। अगर आप इसे नहीं डालना चाहते तो स्किप भी कर सकते हैं। तो अब ये जो मिठाई है बनाने के लिए तैयार है, क्योंकि ये जो डो है अच्छे से सेट हो गया है। मैंने इसे दबा दबा कर सेट कर लिया है। ये देखिए बहुत ही बढ़िया ये मिक्स तैयार हो चुका है मिठाई के लिए। अगर आपको ये थोड़ा सूखा सा लगता है इस स्टेज पर तो आप एक चम्मच घी या एक चम्मच दूध इसमें और डाल सकते हैं, लेकिन यहाँ ये एकदम परफेक्ट है। तो अब हम इसे जमाएंगे। तो मैंने ये एक प्लेट लिया है और प्लेट पर थोड़ा सा घी लगाकर इसे हम चिकना कर लेंगे। आप चाहें तो कोई बर्फ़ी वाली ट्रे हो तो उसका इस्तेमाल भी कर सकते हैं। ये मैं नॉर्मल स्टील की प्लेट का इस्तेमाल कर रही हूँ और ये जो हमारा मिठाई वाला मिक्स है ये मैंने इसमें रख दिया। अब हम इसे स्क्वायर शेप देंगे, स्पैचुला से इस तरीके से इसे दबाते जाएंगे। ये जो साइड में क्रैक्स आ रहे हैं तो कोई बात नहीं, इस तरह इन्हें चिकना करते जाएंगे। तो इसे स्क्वायर शेप देंगे तो मिठाई जब हम कट करेंगे तो बहुत ही अच्छी शेप की मिठाई कट होगी। इसे बहुत ही अच्छे तरीके से सेट करने के लिए इस तरह स्पैचुला से दबा दबा कर सेट कीजिए। ये देखिए ये एकदम चिकना हो गया है, घी दिखाई देने लगा है इसके ऊपर और इसके जो किनारे हैं ना इस तरीके से आप सेट कर दें। ये देखिए हमने इसे स्क्वायर शेप दे दिया है। इस तरह स्पैचुला से इसके किनारे आपको सेट कर देने हैं और इसे आपको थोड़ा मोटा ही रखना है, बहुत ज़्यादा पतले पीसेस आपको नहीं बनाने हैं। तो आपको इसकी थिकनेस दिखा देती हूँ कि मैंने इसे कैसा रखा है। ये देखिए इस तरह की थिकनेस आपको रखनी है, बहुत पतला इसे नहीं करना है। तो अब आप इसे गार्निश कर लें। तो मैंने यहाँ लिया है थोड़ा सा पिस्ता और इसके ऊपर ये पिस्ता डाल दिया है, बारीक कटा हुआ पिस्ता लिया है। आप अपने अनुसार जैसे भी इसे गार्निश करना चाहें वैसे कर सकते हैं। पिस्ता डालने से ये जो हमारी मिठाई है बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगेगी दिखने में और खाने में भी इसका टेस्ट बढ़ जाएगा। तो अब इसे इस तरीके से हम दबा देंगे ताकि से जो पिस्ता है ना अच्छे से सेट हो जाए इसमें। तो मैंने यहाँ स्पैचुला से इसे थोड़ा-थोड़ा दबा दिया है।
ये देखिए, मिठाई जो है दिखने में ही बहुत ही सुंदर लग रही है और खाने में तो ये बहुत ही ज़्यादा लाजवाब है। तो अभी मैं इसके ऊपर थोड़ा सा बारीक कटा हुआ बादाम भी डाल देती हूँ, जिससे ये और भी ज़्यादा टेस्टी हो जाएगी और दिखने में भी बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगेगी। तो थोड़े सा इस तरीके से बादाम डाल देना है आपको और इसे भी हाथों से दबा देंगे ताकि से ये सेट हो जाए। गार्निशिंग आप अपने अनुसार कर सकते हैं, जो भी ड्राई फ्रूट्स आपको पसंद हो उससे इसे गार्निश कर सकते हैं। अब इसे आप 15 मिनट के लिए फ्रिज में रखते हैं ताकि इसे ये सेट हो जाए। और 15 मिनट बाद देखिए मैंने इसे फ्रिज से निकाल लिया है, मिठाई सेट हो चुकी है। तो इसे हम कट कर लेते हैं। तो आप चाहें जैसे पीसेस इसके बना सकते हैं, मैं इसे स्क्वायर शेप में कट कर रही हूँ। बहुत ज़्यादा बड़े या बहुत ज़्यादा छोटे पीसेस मैं नहीं बनाऊँगी, मीडियम साइज़ के पीसेस मैं इसके बनाकर तैयार करूँगी। जिस तरह हलवाई की दुकान पर बेसन की बर्फ़ी मिलती है ना, सेम वैसे ही पीसेस मैं इसके कट कर रही हूँ। ये देखिए बहुत ही शानदार मिठाई। कोई कह सकता है कि ये मिठाई हमने बिना गैस जलाए बनाई है, वो भी घर पे, है ना, एकदम हलवाई जैसी बहुत ही बढ़िया मिठाई। तो आप भी इस मिठाई को अपने घर ज़रूर ट्राई करें। ये मिठाई बहुत ही टेस्टी है और सबसे अच्छी बात, आप इसे स्टोर करके भी पूरे वन वीक तक रख सकते हैं। तो इस दिवाली आप ये टेस्टी झटपट बनने वाली मिठाई ज़रूर बनाएं, सबको खिलाएं। ये मिठाई घर में सबको पसंद आने वाली है और सब आपकी बेहद तारीफ़ करने वाले हैं। तो इस मिठाई को मैं आपको तोड़कर भी दिखा देती हूँ कि मिठाई कितनी ज़्यादा सॉफ्ट मॉइस्ट बनी है। ये देखिए एकदम परफेक्ट। तो आप भी इसे बनाइए। रेसिपी पसंद आई तो लाइक कमेंट शेयर, चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को प्रेस और ऑल पर क्लिक करना ना भूलें।